मैं ते मेरे बहुत सीनियर साथी गुर्चन सिंग चनी ते होर सारया ने आम आदमी पार्टी जोईन किती है क्योंकि आप वेख रहे हैं के जदों तो आम पार्टी दी सरकार बनी हैं आम लोग का दिया जड़ियां जरूरता हैं चाहे ओ मुफ्त बिजली होए 80% तो बहुत लो लोगानों द्वाईयां मिल दी हैं होन ट्रीट्मेंट मिलदा हुए ते चाहे ओ होड जड़ियां लोग हित स्कीम माया स्कूल चंगे बन रहे या ते लोगां दी सुनवाई हुंदी है इसे लिए इसी लोग सारे स्यासत भी जाके कम कर दिया ते फिर जो तो एक पार्टी कम कर रही है सरकार कम कर रही है तो लड़ाई का दिया तो सनुनस सयोग करना चाहिए दूसरा कि आप आप सारे जान देंगे देश वीचेख ऐसा महाल बन रहे है कि देश देश अपनी अपनी पूजीशन क्लियर करनी पहएगी कि कॉन देश दे सब्दान दे हित विच ए कंपने वुरत विच है आम आदमी पार्टी ने फश्वत तोरते इसाबद कर दो असिद देश वासिय क्छ मत्रोट है ग्रीबबने हित्विच है ते कैया पार्टीयाने हले कैया पार्टीयानु कलरिटी नहीं कित्छे स्टेंड कर ली है इसकर के अज शर्दार पुगांत संग मानजी नूं मुलाकात करके उना दी गवाई चे ऐसी आम आदमी पार्टी जोईन कीती है उना ने शनु बहुत होसला देता क्योंकि बड़े एनर्जेटिक पंजाब दे लीडर है उन्हादा बहुत विजन है ते सिंपल है आम है एक आम सड़कते जानदा सीम साफ दा काफला उन्हों एक औरत अंद्रेगा दी बाती खड़ी करके रोक सक दिया ऐसा कदी मुक्मंतरी पंजाब चोया सी नहीं आम दा उन्हों रोक सकता है बहुत सारे उन्हादे काम में अजड़े दसे जा सकते हैं ते मैं उन्हादा बहुत बहुत तन्वाद करदा मान जोग अरविंद केजरीवाल साफ दा मान जोग संदीपाठक जी दा सारी पार्टी दा बहुत बहुत तन्वादा मैं बिना किसे कंड कोई शर्त नी तुसी भी सेवा कर देओ असी भी सेवा करनी है जिनना हो सकता साथा सहयोग लाओ असी सहयोग करांगे जो भी मेरी ड्यूटी पार्टी लगाएगी मांद साथ लौन गे असी उन्हों निबावाँगे अकाली दर चट्टन दा कारण देखो मैं जड़ी पहला कि पार्टी देंदर बेप्रोस्ट की दा महौल है लीडर्शिब्दा आपसी वखेर माया थलड़े लेवल ते ग्रुफिजम है कोई कोशिश नहीं हो रही वर्क्रादे आंसले गरे हुए लीडर भी सोच देवी की होगा कदी सोच देआ बाईच की होगा बाई तो बाद भी तो बाद फिस्ताइज की होएगा कॉनिफिडेंस लेवल बहुत डाउन है इस करके अस यह फैसला किता भी जद कम करना हैं सेवा करनी हैं मेरा पिछला पच्छी साल दा जड़ा सियासी जीवन हैं मैं बड़ा सदा ते मांदार ते मेनत नाल किता हैं मैं आम लोका थे मु दान सबच भी सी मैं उठाउदा रहा हूँ मैं जेदे बल्लों भी यसी आवाज उठाई है इमान दारी नाल उठाई है